शियोपूर में राशन्द वितरन में गड़वडी का मामला सामने आया है इस बारे में अधिकारियों ने मुख्य मंत्री शिवरा सिंग को भी गुमराह कने की कोशिश की इस दोरान मुख्य मंत्री शिवरा सिंग ने कड़े तेवर दिखाते हुए राशन वितरन से जुड़ी गलत जानकारी देने पर शिवपुर जीले के अपूर्ती अधिकारी को निलंबित कर दिया है मद्ध पिदेश में कल्यानकारी योजनाओ का लाव आस्तविक हितगराहियों तक पहुचाने को लेकर सियम शिवरा सिंग चौहान एक्षर मोर में हैं बुदवार सुभय मुख्य मंत्री ने अपने निवास कार्याले से शियोपुर जीले की वर्चूर समिक्षा बैठक ली इस बैठक में उन्होंने शियोपुर जीलेस में संचारित विभिन विकास कार्यों योजनाओं के बेहतर की रानमयन और कानून व्यस्था की स्थिति की समिक्षा की राशन वितरन की समिक्षा के दौरान उन्होंने कुछ गाओं में केवल पाँच छे दिन राशन की दुकाने खुलने कियोस्क से परची नहीं देने की शिकायतों पर अप्रसन नता व्यक्त की और कहा कि इसमें गड़वडी करने वालों पर सख्त कारवाई की जाएगी हमेश्योपूर को कुपोशन के कलंग से मुक्त करना है जिले में गरीब करल्यार की योजनाओं का प्रभावी क्रियानवेन हो राशन वितरन में कोई गड़वड ना हो ये सुनिश्चित करना और जनता को सुष शासन देना राजशासन की सर्वोच प्राथमिक्ता है इस बीच जिले के अपूर्टी अधिकारी ने मुक्की मंतरी को गलत जानकारी दी तो मुक्की मंतरी ने कहा डियासो गलत तथ्य प्रस्तुत ना करें गरीबो तक सही तरीके से राशन पहुंचे ये हमारी जिम्मेदारी है मुख्यमंत्री ने कहा मैं DSO को मैं अभी सस्पेंड करता हूँ मुख्यमंत्री ने अधिकारियों से कहा जिनकी शिकायत आई है उनकी सेवा समाप्त की कारवाई की जाए मैं फिर कह रहा हूँ कि हम सभी योजनाओं का लाब बिना कठिनाई के हितग्राहियों तक पहुंचाएं अभी स्किल्द में टेवलिप्रूं टेवर्शी ने कि एंड बिन्हीं अभी योजनाव इज्टेवलिद्चेश ने श्यू चिल्बेस्टिविस्टी रबिनाद तर्कान टेव यंवर्सिटी निए आप देख रहे हैं दखल न्यूज